दोस्तों, अभी बोट ने इंडिया में अपनी रिसेंटली boat watch flash को लॉन्च किया था। काफ़ी पॉपुलर ये स्मार्ट वॉच मानी जा रही है क्योंकि इसकी प्राइस काफ़ी कम है और फीचर्स काफ़ी अच्छे बोट आपको इसमें प्रोवाइड करता है। मैंने अभी रिसेंटली दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग की थी, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। लगभग आज दोस्तों मुझे इसको फोर्टी आवर्स हो गए हैं इसको यूज़ करते टाइम पे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसके कोई एक रिव्यू के बारे में, छोटा सा ये रिव्यू होगा। अगर आप इसको बाय करना चाहते हो तो क्या ये वर्थ है पच्चीस सौ रुपये में या फिर नहीं है, इसके बारे में आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। boAt Watch Flash के बारे में पूरी डिटेल मैं आपको देने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में। तो पच्चीस सौ रुपये अगर आप पे कर रहे हो तो ऐसा आपको नहीं लगेगा कि बिल्ड क्वालिटी में किसी भी तरह की कमी आपको देखने को मिलेगी। इसका दोस्तों जो डायल है वो मेटेलिक का बना हुआ है, मटेरियल यहाँ पर यूज़ किया गया है, मेटल का है ये, तो काफ़ी भारी भी है इसका डायल, मतलब बिल्कुल आपको चीप मटेरियल फील नहीं होगा। और जो स्ट्रैप है वो भी आपको ठीक ही ठाक देखने को मिलता है, थोड़ा सा हार्ड जरूर है दोस्तों, उतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, लेकिन ओवरऑल बहुत ही सही आपको यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी बोट प्रोवाइड करता है। एक कमी दोस्तों मुझे लगी है कि इसकी जो आपको यहाँ पर एक बटन मिलती है जिसके थ्रू आप मेनू वगैरह ओपन कर सकते हो या फिर बैक वगैरह करोगे, ये थोड़ा सा मतलब हिल रही है। अगर आप ऐसे हाथ से इसको हिलाओ तो ये थोड़ी सी हिल रही है। अगर इसको भी वो लोग सही से देते मतलब हिलती नहीं। मेन चीज़ क्या है कि ये गोल गोल से ऐसे घूम रही है, इस वजह से इसमें बहुत ज़्यादा जो है सपोर्ट इसको नहीं मिल पा रहा है। अगर ये फिक्स होती, सिर्फ इसे प्रेस होती तो मुझे लगता कि काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी यहाँ पर देखने को मिलती, बट फिर भी ठीक है, कोई यहाँ पर आपको प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं दोस्तों इस वाले स्मार्ट वॉच के डिस्प्ले के बारे में। तो इसमें आपको 1.3 इंच की एलसीडी और डिस्प्ले देखने को मिलती है जो टच स्क्रीन के साथ में आती है। अब जो इसका टच रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ज़्यादा सही है, मतलब आप देख सकते हो बिल्कुल आपको लैग वगैरह फील नहीं होगा जब भी आप इसको यूज़ करते हो। थोड़ा सा लैग आपको कब मिलेगा, जब आप मेनू में आते हो तो ऐसे लगता है थोड़ा सा यहाँ पर डिले हो रहा है। ओवरऑल अगर आप यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह देख रहे हो या फिर आप जो है कहीं से भी इसको स्लाइड वगैरह करो तो बिल्कुल सही आपको यहाँ पर दिख रहा है, कोई भी प्रॉब्लम टच को लेके भी नहीं है। और भाई ब्राइटनेस इसकी काफ़ी ज़्यादा सही है, अगर आप आउटडोर इसको यूज़ कर रहे हो तो भी आपको बहुत ज़्यादा क्लियर दिखने वाला है। आउटडोर में भी आप इसके ब्राइटनेस कम ज़्यादा भी कर सकते हो, तो ये भी काफ़ी सही चीज़ है। वैसे दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक ब्राइटनेस का कोई ऑप्शन मिलता नहीं है, तो आपको मैनुअली ही इसको सेटअप करना होगा, तो आप जो है इसका यूज़ भी कर सकते हो। आउटडोर भी अगर आप इसका यूज़ करते हो कोई इशू आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। मैंने इसको दोस्तों आउटडोर भी यूज़ किया है। वैसे दोस्तों इसमें आपको लगभग six face watches built in देखने को मिलते हैं। बाकी इनका जो ऐप है वहां से आप बहुत सारे फेस वॉचेस को ऐड कर सकते हो जिनके क्लाउड में है। लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है दोस्तों इसके फेस वॉच को लेके, जो क्लाउड वाले अगर आप लेते हो तो वो बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है इसमें आने के लिए। तो ये एक मतलब डिले पार्ट है, थोड़ा सा आपको टाइम देना पड़ेगा। अगर आप कोई नया फेस वॉच सेलेक्ट कर रहे हो इनके क्लाउड से तो वहां पर टाइम देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड में दोस्तों तो ये ज़्यादा टाइम ले रहा है, पर मैंने आईफोन पर ट्राई किया था वहां पर बहुत बार फेल हो जा रहा है, ये फेस वॉच को यहाँ पर ऐड ही नहीं कर रहा है। तो आपको थोड़ा सा ये एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। हो सकता है कंपनी फ्यूचर में इसमें अपडेट लाके इसको फिक्स कर दे, पर करंटली आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा अगर आप इसमें कोई नया फेस वॉच ऐड करते हो तो। इसके बाद दोस्तों अब बात करते हैं इसके फिटनेस फीचर्स की। तो यहाँ पर हार्ट रेट की सबसे पहले बात करते हैं। इसका दोस्तों जो हार्ट रेट है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। पहली बात तो ये काफ़ी कम टाइम के अंदर में बता देता है कि आपकी हार्ट बीट क्या चल रही है। और मेरे पास में दोस्तों ये Realme Watch S B S से मैंने इसका छोटा सा कंपैरिजन किया था तो एक्यूरेसी मुझे लगभग लगभग सिमिलर मिल रही थी, 19-20 का डिफरेंस इसमें और उसमें देखने को मिल रहा था। और ये उससे थोड़ा सा फास्ट भी है हार्ट रेट बताने में। तो यहाँ पर जो आपको डेटा मिलेगा वो लगभग लगभग आप एक्यूरेट बोल सकते हो। काफ़ी फास्ट ये जो है बता देता है कि आपकी हार्ट बीट क्या चल रही है। Realme Watch S थोड़ा सा टाइम लेती है और इसका जो एस पी ओ टू वाला दोस्तों फीचर है वो भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और एक्यूरेट भी है, इसको भी मैंने चेक किया है। तो Realme Watch के कंपेरिजन में अगर आप देखोगे तो उससे जल्दी ये बता देता है आपका, चाहे हार्ट रेट हो चाहे S P O two sensor हो, काफ़ी जल्दी बता देता है कि कैसे चल रहा है। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक्यूरेसी भी लगभग लगभग उसके हिसाब से आप देखोगे तो 19-20 का डिफरेंस है। तो यहाँ पर भी कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, क्योंकि दोस्तों प्राइस में देखोगे तो वो वाली वॉच 5000 की है, ये 2500 की है। उस हिसाब से अगर आप देखोगे तो काफी अच्छा रिजल्ट आपको ये वाली स्मार्ट वॉच दे रही है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक प्रॉब्लम मुझे जो अभी लगी है वो है इसके स्लीप डेटा को लेकर। अगर आप इसको स्क्रॉल करके देखोगे तो ये स्लीप डेटा तो आपको दिखा रहा है कि आप कितने घंटे सोए हो, लेकिन टाइमिंग यहाँ पर एक्चुअल नहीं दिखा रहा है कि आप कितने बजे सोए थे, कितने बजे उठे, वो टाइमिंग यहाँ पर नहीं दिखा रहा है। और इसके ऐप में भी यही प्रॉब्लम है, डेटा वहां पर सिंक नहीं हो रहा है सही से। जो स्लीप डेटा है करंटली मेरे साथ तो नहीं दोस्तों, ये जो है उसके साथ में सिंक हो पा रहा है, तो प्रॉब्लम मुझे वहां पर जरूर से देखने को मिल रही है। मैं आपको इसके ऐप में भी दिखा देता हूँ। और मैं अगर आपको दोस्तों इसके ऐप में दिखाऊं तो आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं जाता हूं और यहाँ पर स्लीप पे अगर मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पर कोई डेटा नहीं है डे वाइज। तो ये एक प्रॉब्लम लग रही, पता नहीं क्यों डे वाइज का डेटा यहाँ पर अपडेट क्यों नहीं हो रहा है। हो सकता है आगे चल के इसको कंपनी फिक्स करे, पर करंटली आपको ये एक प्रॉब्लम इसमें छोटी सी देखने को मिलेगी। स्लीप डेटा आपका दिखाएगा कितने घंटे सोए, पर टाइमिंग आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलने वाली है। इसके बाद में दोस्तों एक प्रॉब्लम मुझे और लगी है नोटिफिकेशंस को लेकर। जैसे मैंने अलाउ किया, लगभग हर नोटिफिकेशन मुझे इसमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम क्या आ रही है मेल को लेके। कभी-कभी ये बहुत बार आपको रिमाइंड कर देता है मेल आया है, मेल आया है, पर एक्चुअल में कोई मेल आया नहीं होता है, नल बोल के कोई मैसेज आता है, वो पाँच छह बार लगातार आपको मिलता रहेगा। तो ये एक प्रॉब्लम मुझे नोटिफिकेशन को लेकर लगी है, खास करके मेल के अंदर में। अब हो सकता है दोस्तों ये मेरे कुछ फोन की प्रॉब्लम हो या इसी की प्रॉब्लम है, पता नहीं, पर ये मुझे थोड़ी थोड़ी देर में रिमाइंड करता है मेल आया, पर अगर आप देखोगे तो आपके फोन में किसी भी तरह का मेल नहीं आता है और ये बार बार आपको इस चीज का रिमाइंड करता है। वैसे दोस्तों इसके जो स्पोर्ट्स मोड है इनको मैंने भी पर्सनली यूज़ नहीं किया है। कल संडे है तो कल मैंने इसको यूज़ करने वाला हूँ। अभी तक मैंने इसको यूज़ नहीं किया तो आपको नहीं बता सकता ये कितना ज़्यादा एक्यूरेट है। लेकिन इसमें आपको जैसे पता है कि बिल्ट इन जीपीएस देखने को नहीं मिलता है, तो आप क्या कर सकते हो कि जब भी आपका फोन इसके साथ में कनेक्ट होगा तो ये ऑटोमेटिकली गूगल मैप में अपडेट कर देगा आपके डेटा को, तो वो आप वहां पर जरूर से देख पाओगे। वो सारी चीजें यहाँ पर पॉसिबल है। एग्जैक्ट कितना ये आपको देता है इसके बारे में मुझे नहीं पता। आपको कंपैरिजन वीडियो भी आने वाला है Realme Watch S के साथ में, इसका कंपैरिजन वीडियो भी मिलेगा। तो दोस्तों फिलहाल अभी मैंने इसको जितना यूज किया है उस हिसाब से मुझे फीचर्स काफी सही लगे। पच्चीस सौ रुपये अगर आप दे रहे हो तो काफी अच्छे फीचर्स आपको boat watch flash प्रोवाइड कर रही है। तो अगर आपको भी इस स्मार्ट वॉच को बाय करना है, आपका तीन हजार या फिर उससे कम का बजट है, तो डेफिनेटली मैं दोस्तों को रिकमेंड करूंगा कि आप boat watch flash को बाय कर सकते हो, क्योंकि 48 घंटे में मैंने इसको जितना यूज किया उसके हिसाब से अभी तक मुझे काफी सही ये स्मार्ट वॉच लगी है। बाकी दोस्तों इसका एक डिटेल्ड रिव्यू वीडियो आने वाला है जो लगभग से हफ्ते 10 दिन बाद आएगा, जहां पर मैं इसको बिल्कुल रफ एंड टफ बिल्कुल यूज करने वाला हूं। फिर आपको पूरी डिटेल के साथ मैं बताऊंगा कि boat watch flash हफ्ते दस दिन बाद इसका क्या रिजल्ट रहा है, कैसे इसके फीचर्स काम कर रहे हैं, क्या चीज़ें काम कर रही हैं, क्या नहीं काम काम कर रही हैं, तो वो सारी बातें आपको दोस्तों हफ्ते दस दिन के बाद के रिव्यू के बाद मैं देने वाला हूं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये छोटा सा रिव्यू आपको पसंद आया होगा boAt Watch Flash का। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करें कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ को देखने के लिए। बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।